मोदी जीच 24 का लाग साथ ही खास वाच्चित करी हादी आउ सामपडी मोदी जीच 24 गंटा के प्रूग्रम में अक्षरन करने के लिए आपके बहुत बहुत शुक्रिया मैं भी आपके जी दर्शकों को बहुत इरदय से धन्यवाद करता हूँ छे चरण में बंगाल के आपके दर्शकों ने बहुत भारी मतदान किया साथवे चरण के लिए भी बड़े उत्सा के साथ मतदान करने के लिए लोग तंत्र के परव को मनाने के लिए हिंसा, भाय, आतंग, इन सबसे डरे मिला बंगार के लोग मद्दान करने के लिए आगे आ रहे हैं वे सच मुझ में अभिनादन के अधिकारी हैं और यही लोग तंत्र की सबसे बड़ी ताकत है और इसलिए मैं आपके दर्शकों को इस लोग तंत्र के परवकी आखरी चरण के मद्दान की बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ 17 rallies in a single state यह बंगाल कभी नहीं देखा, कभी नहीं सुना तो वाई बिंगोल आपके लिए इतना important बन गया मैं मानता हूँ कि देश की जनता हमे जब कोई सेवा करने का काम देती है तो दिल्ली में बैट करके मौच करने के लिए नहीं देती है चुने हुए जन प्रतिनिती के नाते और देश के प्रधान नत्रिके नाते यह मेरा दाईत्व बनता है कि हिंदुस्तान के कौने कौने में जाना और जनता जनारदन से मिलना उनसे समवात करना यह मेरी जिम्मेवारी का हिस्सा है और इसलिए आपने देखा होगा कि 2014 से अब तक 5 साल कोई Friday, Saturday, Sunday ऐसा नहीं होगा कि मैं हिंदुस्तान के किसीने किसी कौन में न गया हूँ, तो यह मेरा जीवन मंत्र है कि क्योंकि मैं जनता का इंसान हूँ, मुझे जनता के बीच में रहना चाहिए, और इसलिए मैं आया हूँ, दूसरा, मेरा इस चुनाव अभियान में प्रमुक काम यह था, आम जनता का धन्यवात करना, क्योंकि 5 साल देश ने करें उनका धन्यवात करूंगा, बंगाल मेरा विशेश नाता रहा है, मेरे जीवन के प्रारें भी काल में, रामकृष्णा मिशन, पुझे आत्मस्थानन जी महराज, तो स्वाभाविक, बंगाल की धर्ती को नमन करने का मन करता है, बंगाल के महपूरुशों का याद करके प्रेना लेने का मन करता है, और बंगाल की जनता, उनके प्यार और आशिरवार, मुझे ताकब देते हैं। का डेवलप्मेंट करना है, तो मेरा स्पर्ष्ट मत है, आज हिंदुस्तान का पस्षिमी हिस्सा जो है, तो बेस्टन पार्ट अफ इंडिया, चाहे केरल हो, करनाटक हो, गोवा हो, महराश्टर हो, गुजरात हो, राज़स्तान हो, पंजाब हो, तो आपको वहाँ एकॉनोम करना हो, तो बारत का संतुलित करना हो, तो बारत का संतुलित विकास होना चाहिए, जो स्थिती आज पस्षिमी हिंदुस्तान के हिस्से की है, जितना हो सके जल्दी इन दोनों को बराबर बराबर ले आना चाहिए, दोनों को तभी जा करके भारत फाइव ट्रिलियन डॉलर के एकॉनोमी में पहुंचेगा, तभी भारत आज जो विश् जिने का सपना पूरा कर पाएगा, तो मेरे मन में पूरे पुर्वी हिंदुस्तान का वीजन है, और कोलकता पूरे भारत की ग्रोथ एंजिन का सेंटर हब बन सकता है, इतनी ताकत पड़ी है, लेकिन पिछले 40 साल में हमने बरबात कर दिया है, ये वापिस लाना बहुत जर पूरे करता और वार्कर्स का कंप्लेंट है, प्रीपॉल और कूस्पॉल वायलेंस, तुम लोग कंप्लेंट तो इलक्शन कमिश में दाखिल कर रहे है, लेकिन आपके लिए यहाँ पर कैम्पेंग करना वाजपा के लिए कितना मुश्किल है, शबाल वाजपा नो वाजपा छोड़ दीजिए, पराजय के भय के कारण, यहाँ की T.M.C. पार्टी, यहाँ की मुख्यमंत्री और उनके दरबारी, वो इतने दरे हुए हैं, और इतना अपना बैलेंस खोचुके हैं, तो उन्होंने बंगाल की जनता को ही दूस्वन बना दिया है, वो बंगाल की जनता और बंगाल की सरकार के बीच की लड़ाई है, जो लोग मारे जा रहे हैं, तो बंगाल के ही अपने बच्चे हैं, और मारने वाले कौन है, जो सरकार में बैटे हैं, वो ही मार रहे हैं, तो इसलिए लड़ाई, दूसरा, यह कोई लोगसभा का चुनाव शुरू हुआ तब स जो टीमसी के सिवाई जीत करके आए, उनके घर जला दिये रहें, तो यह असहिश्टू था, यह अंडेमोक्रेक्टिक एट्यूटू यह देश के लिए चिंता का विशा है। नया चीज़ अप खुलाना है देश में। मुमेंट जैसा हो जाएगा डेवलपमेंट का और इसलिए हर छेत्र में चाहे शहर हो गाह हो, पडालिका हो अनपड़ हो, पुरूश हो, स्त्री हो, बुजुर्ग हो बच्चे हो, हर किसी की कल्यान के लिए प्रयास करना। और दूसरा, देश के इंफरसेक्चर को ग्लोबल लेवल पर ले जाना। और इसलिए मैं कहता हूँ, कि जो हमारा तिरंगा जन्डा है, वो हमारी प्रेना है, कैसे? तिरंगे जन्डे में एक सेफरन कलर है, तो मैं सेफरनाइजेशन करना चाहता हूँ, और जब सेफरनाइजेशन सुनेंगे, तो यह आपके बंगाल के लिबलर के जर आंख खड़े कान कड़े हो जाएगे, मैं जहाता हूँ, कि सरया क्रांथी मतलग उर्जा क्रांथी, उर्जा का रंग सफरन 열ाइजेशना है, और उसमें भी सोलार एनर्जी, तो मैं देश में उर्जा क्रांथी करना चाहता हूँ, दूसरा क्लर है भाइट, इसलिए हमारा मिल्क रिवलिश रिव करना में एक नया स्वेक्व पर सूरुन öakt Mundy के लिए उसमाने और में वो blue revolution के लिए हैं हमारी समुद्रिक शक्ती हमारे मच्छवारे हमारा मच्छ उद्योग हमारा port late development हमारा sky neat and clean environment इन सारे और जंडा ऐसे नहीं होता है जंडे के साथ एक डंडा होता है डंडा मजबूत होना चाहिए और डंडे का मतलब है infrastructure मैं ऐसा वो डंडा ऐसा infrastructure का बनाना च चाहता हूं कि जो global benchmark वाला infrastructure हो कि दुनिया की बराबरी करने वाला infrastructure हो और उस infrastructure पर विकास का ही जंडा फैरेगा देश नहीं करांती करेगा अब दुनिया का बात कर रहे हैं इंडिया इस नौवेरे सॉडिटली लेस्ट इन इंटरनेशनल कम्यूनिटी इंडिया को टेकोर ने बोलता है भारोताबार जगोत्षभाई स्टेश टू आशनलव है विच इस गूंड़ इंडिया इंडिया इस पोजिशन तो आपका क्या विशन है इंटरनाशनल रिलेशन से हमारा मित्वत नहीं है चाइना से जग रहे हैं पाकिस्तान से प्रॉब्लम है तो दैश्यों ने मुन्यों ने सध्यों से कहा है वसु धैव कुटूंखंड पूरा बाल्डिजबन फैमिली यह सिद्धांत भारत के हैं और भारत ने दुनिया को बताना चाहिए विश्वा को हमने जोड़ना चाहिए भारत पहली बार विश्वा को जोड़ने में नितृत्व कर रहा है हमने इंटर्डेस्टर सोलार एलाइंस बनाया शुर्य शक्ति के नाम पर उस काम पर हमने दुनिया को जोड़ा योगा को ले करके हमने पूरे विश्व को जोड़ा तो हमारी जो मुल्बूत शक्ति है उनको ले करके पहला काम हमारा दुनिया को जोड़ना दुनिया आज हमें स्विकार कर रही है, क्योंकि दुनिया हमें जोडने वाला के रुप में जानने लगी है, तोडने वाले के रुप में नहीं, गुटमाज के रुप में नहीं, हम इज्राइल के साथ भी दोस्ति करते हैं, पलेस्टाइन के साथ भी दोस्ति करते हैं, हम अरेबिक कंट एक वर्ड आज चुनाओं के बस वर्ड बन गया वह चोकीदार अपने कॉनिज किया है अपनी जित्ता बार कहा विरोधी दल ओपोजिशन लीडर्स शाहिद उसते जादा किया है तो इस चोकीदार वर्ड से आप आम जंता के साथ कैसे कनेक्ट लेखेए यह शब्द मैंने खो दिन अख़बारों में टीवी पर यह गोटाला वो गोटाला यह चलता था तो मैंने इलेक्शन केंपेंड में कहा था कि आप मुझे प्रधान सेवक के रुप में बिठाइए लेकिन मेरे से चोकीदार का काम दीजिए और आपने देखा होगा पांच साल में मैंने उस चोकी शिफ का सिद्दांत की बाग करते थे मेरी चोकीदार की प्रेणा, महत्मा गन्दी शिफ का सिद्दांत हैं जिसको मैं पूरी तरह लाग्यू करने हैं। ये पद, ये प्रतिष्टा, ये प्रधान प्रंत्री पद जो भी है, मैं इसका एक ट्रस्टी हूँ, मैं इसका मालिक नहीं हूँ, मुझे एक ट्रस्टी के रुप में ही देश की संसाधनों का, देश की संपर्तिक का, देश की समि का मेरा अपना एक शब्द है अब से एक शिकायत है यह शिकायत एक वोटर का एक रिस्पेक्टेड पॉलिटिशन नॉट नरेंद्र मोदी ऐस प्राइमिनिस्टर तेकि भारते राज़ित के परमपड़ा थे कि अब यह पोडिया में जाके ममतादी को जितना बर्शाया कड़क इस चुनाओ में हम लोग जो देख रहे हैं बोटर जो इतना अशब्द एक दूसरे के उपर प्रैक कर रहे हैं यह हम लोग को भोटर लोग को अच्छा ने है तो हमको प्रश्ण है आप जब ममतादीदी से इलेक्शन के चुनाओ के बाद बिलेंगे आप हजेंगे की नहीं इतना क्यों अशब्द इस चुनाओ में इंडिया में इतना क्यों अशब्द प्रैग हो रहा है पहले आप लोग यह जो एजन्डा बनाकर के चल रहे हो इसी के कारण इसका सही मुल्यांका नहीं होता है होता क्या है आप जन्रल टोन में कह देते हैं कि इस चुनाओ प्रचार में बाशा अच्छी नहीं रही है इसके बजाए अच्छा होगा कि मैं इस वक्ति ने यह बोला गलत बोला इस वक्ति ने यह बोला गलत बोला यह होना चाहिए अगर आप पिन पॉइंटे डिबेट शुरू करोगे तो सब डरने लगेंगे कि मोदी जी ने भोल दिया तो मोदी भी सोचेगा अर यार मेरी गलती हो गए लेकिन अभी हम क्या करते हैं तिसे का नाम नहीं देते हैं तो गालिया देते हैं वो भी गुनेगार और गालिया खाते हैं वो भी गुनेगार तो इसके कारण यह जो वातावन बना है उस अच्छा होगा। दूसरा विशय है। एक विशय में मैं लगातार लेता हूँ। हमारे देश में लोकसभा और विदान सब्सक्राइब की चुनाव साथ साथ होना बहुत जरूरी है। अगर Parliament और सम्ली की चुणाब साथ साथ होंगे तो यह जो 12 महिना तूतू में में चलती है वो बंद हो जाएगे पांच साल में एक बार आएगा जयसे होली का तुवार आता है हभ कोई कपड़ा काला करता है, मूझ काला करता है, सब करता है फिर गले लगता है हमारे देश में भी पांच साल में एक बार बड़ा जबर्दस लोगतंतर का उत्सव हो जिसको जो रंग डालना है डाले जैसे पुरा हो जाए ना दो करके घले लग जाना पांच साल देश चलाना यह बनाने की जुरूप है और एक कन्फूजन आपको मैं फ्रैंकली बताता हूँ ऐस अ वोटर इस चुनाओ का इशु क्या है रिकाश पुरूद पुरूश मोदी या रफायल और डेवलपमेंट और गरीबो गरीबी हटाना चुनाओ का इशु बदलते बदलते जा रहे हैं तो हम किस मुद्धे पर भो ला हूँ लेकर आपका ध्यान उससरफ जायगा नहीं अभी भी बोला हूं मैं काफी समय में ने उसके लिए दिया है निक्वा द्यान नीजाएका और मेरे कोई भी बाशन सुन दीजिए अगर मैं 20 मिनित बोलता हूं तो 16 मिनिट इनी विशे पर बोलता हूं कर शुरक्षा दूसरा सब का विकास, तीसरा सब दूर विकास, सब इक्षेत्र मुर्या, तो मेरे तीन एजन्डा है और तीनों एजन्डा पर बोलता हूँ मैं क्यों यह पूछा आपको, क्योंकि अट इंड अफ दे यह आगया, यह पस्चिम मंगल में जचुना हो रहा है, यह मोधी वर से दीदी का चुना हो, मुद्दा क्या है, यह तो मुद्दा नहीं हो सकता है, वो आप यहां के पत्रकार है, हो सकता है दीदी आपको मिलती हो कि नहीं मिलती हो कि मुझे मालूम नहीं है तो पूछी है कि में मी बटेम के लिए título कजी है कि महारका बेरे चाहए है तुम पूछान ना उन सब्सक्राइब सब्सक्राइब गुजरात हिंदी बेल्ट नहीं है आज 30 साल से महां हमारी सरकार है तो डोकलाम में चाइना को जो अडवांसेज कर रहे थे हम लोग सक्सेस्फुली थौट किये थे पुलवामा के बाद पकिस्तान तो सभी को पता है लेकिन ये दोनों कांट्री प्रॉपर्ली इंडिया का ताकत ऐसा है उसको रेजिस्ट करने का पहली बात है भारत पूरे विश्व के साथ अच्छे समन्द का पक्षकार है साथ साथ भारत को अपने शुरक्षा बलो पर संप्रोन विश्वास है अच्छा एक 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 प्रश्ट एक प्रश्ट जस्ट इस आज अब चूनेंगे प्रधानमंत्री कैंडिट के आज महागडबंदन के लोगों ने गोशना कर दी है सब बोलने लगे पहले आप पहले आप पहले आप लखना भी वाशा शुरी हो गई है वो कहते हैं अब हम प्रधानमंत्र का दावा नहीं करेंगे हम कोई आगे आता है तो हम समर्थन करेंगे तो उन्होंने मैदान छोड़ दिया है और इसलिए वो काम मुझे मत दीजिए अभी देश की जन्ता ने मुझे जो काप दिया है वो मुझे कर दे दीजिए फिर एक ब प्रधानमंत्री बनने के बाद फिर एक बार विकास के लिए करके आऊंगा फिर विकास के रहा पर बंगार के साथ चल पड़ूंगा बंगार के लोगों के साथ चल पड़ूंगा यही मेरी आप सब को सुबकामराओं के साथ आशिरवात्ती अफेक्षा के साथ मैं फिर एक बार आज बंगार से विदाई लेता हूं और परणाम के बाद जुरू मिलेंगे